Ryzen 3 Pro 4350G एक APU है जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है और इंडिया में अवेलेबल भी हुआ है और ये इसकी जो प्राइसिंग है वो फोर्टीन टू फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के बीच में है और सेम प्राइस में 3400G भी देखने को मिल जाता है। तो दोनों के जो स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी सिमिलर है, प्राइसिंग भी काफ़ी सिमिलर है। तो अगर आप सोच रहे हो कि इन दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए तो इस वीडियो में हम करने वाले इन दोनों का कंपैरिजन, स्पेक्स देखते हैं दोनों के क्या है, दोनों की परफॉर्मेंस किस में अच्छी रहेगी और आपके लिए इन दोनों में से कौन सा बेटर रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो जो Ryzen 4350G है वो एक OEM APU है जो सिर्फ OEM partners ही बेच सकते हैं, लेकिन फिलहाल अभी ये MD कंप्यूटर्स और प्राइम ABGB और बहुत सारे जो रिटेलर्स है वो आपको सेल कर रहे हैं और कुछ शॉप्स भी आपको सेल कर रही है, लेकिन कुछ शॉप्स में ऐसी कंडीशन है कि आपको जो मदरबोर्ड रैम भी लेना पड़ेगा तभी ये एक कस्टम OEM माना जाएगा, वरना आप सिंगल CPU बहुत सारी प्लेसेस से नहीं ले सकते, APU, CPU। अब बात करें इन दोनों में डिफरेंसेस क्या है 4350G और 3400G, क्योंकि दोनों ही सिमिलर है, जो कोर कॉन्फ़िगरेशन है वो भी यहाँ पे काफ़ी सिमिलर है। दोनों में ही आपको 4 कोर 8 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं और दोनों की जो बूस्टिंग है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है। जो 3400G है वो 4.1 गीगाहर्ट्ज़ की बूस्टिंग के साथ आता है और जो 4350G है वो भी ऑलमोस्ट सिमिलर यहाँ पे जो बूस्टिंग के साथ में आता है, जो कि 4.3 गीगाहर्ट्ज़ की है। अब जो मेन मेजर यहाँ पे जो डिफरेंस है वो इसके जीपीयूज में है, यानी जो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स लगे हैं इन दोनों में ही वो यहाँ पे काफी अलग हो जाते हैं। है सेम ही आर्किटेक्चर के, लेकिन यहाँ पे जो कोर काउंट है वो डिफरेंट है। जो 3400G है वो आता है वेगा 11 कोर्स के साथ में, जबकि जो 4350G है वो यहाँ पे आता है सिर्फ 6 वेगा कोर्स के साथ में, तो जो कि काफी कम हो जाता है गेमिंग के हिसाब से या कोई वीडियो एडिटिंग हो गई, आप वैसा कुछ काम करना चाहते हो जो कि जीपीयू की डिमांड करता है, तो उसमें ये यहाँ पे थोड़ा कम पड़ जाएगा, थोड़ा क्या काफी हद तक ये कम पड़ जाएगा। अब बात करें मेमोरी कंट्रोलर की, तो जो 3400G है उसमें आपको 2933 मेगाहर्ट्ज़ का कंट्रोलर मिल जाता है, हालांकि आप उससे ऊपर ओवरक्लॉकिंग जो है वो कर सकते हो। और जो 4350G है उसमें आपको 3200 मेगाहर्ट्ज़ का कंट्रोलर मिल जाता है, तो आप 3200 मेगाहर्ट्ज़ पे यहाँ पे काफ़ी अच्छे से सिंक के साथ इसको चलवा सकते हो। और एक और डिफरेंस इसके सीपीयू की जो कोर में है वो ये है कि जो 3400G है वो 12 नैनोमीटर का है, जेन प्लस आर्किटेक्चर वाला, और जो कि मोस्टली सेकेंड जनरेशन के सीपीयूज वाला आर्किटेक्चर इसमें यूज किया गया है 3400G में। लेकिन जो 4350G है उसमें जो आर्किटेक्चर जो राइजन के 3000 सीरीज के सीपीयूज में यूज हुआ था, जो कि हो गया 3100, 3300X हो गया, 3500 हो गया, वो वाले सेम आर्किटेक्चर यानी जेन 2 आर्किटेक्चर के सीपीयू कोर्स यहाँ पे यूज किए जा रहे हैं 4350G में। अब कंक्लूजन इसका ये है कि जो 3400G है वो काफ़ी बैलेंस्ड परफॉर्मेंस देता है, यानी सीपीयू में भी आपको अच्छा दे देता है और जो ग्राफिक्स नीड है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे से फुलफिल हो जाएगी। और आप जो गेमिंग है उसमें भी आपको 10 एफपीएस तक अच्छा सा बूस्टिंग मिल जाता है 3400G में कंपेयर टू 4350G। 4350G का एक ही यहाँ पे प्रोज है, या अगर आप लेना चाहते हो तो उसका जो जो टारगेट है वो एक ही रहने वाला है, या प्रोज है वो एक ही है, और वो ये है कि जो 4350G है उसमें आपको न्यूअर जनरेशन के कोर्स देखने को मिल जाते हैं जिसमें आपको I P Cs better देखने को मिलेगी। और अगर सिनेबेंच परफॉर्मेंस की बात करूं, यानी जो सिनेबेंच आर ट्वेंटी के स्कोर्स है सीपीयू वाले, वो है 3400G यहाँ पे 1900 के जो मल्टी कोर परफॉर्मेंस स्कोर्स दे देता है सिनेबेंच आर ट्वेंटी में, और 4350G यहाँ पे 2300 के यहाँ एकदम अराउंड दे देता है स्कोर। 4350G की जो सीपीयू परफॉर्मेंस है वो काफ़ी बेटर है 3400G से, लेकिन जो ग्राफिकल परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे 3400G की एनी डे बेटर होने वाली है और बहुत सारे गेम्स में आपको 10 से 20 FPS जो है वो एक्स्ट्रा मिल जाएंगे 3400G में। 3400G की जो, जो जीपीयू की क्लॉक है वो 1400 मेगाहर्ट्ज़ है, 11 कोर्स है, और जो 4350G है उसमें वेगा 6 कोर्स है और जो यहाँ पे क्लॉक रेट है वो 1700 मेगाहर्ट्ज़ है। तो अगर आपको काफ़ी बैलेंस सीपीयू चाहिए जो कि गेमिंग भी अच्छी करवाए और सीपीयू में भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे दे, तो आप 3400G को कंसीडर करो और काफ़ी अच्छा है, बैलेंस्ड है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे परफॉर्मेंस दे देता है। लेकिन अगर आपको ग्राफिकल नीड कुछ भी नहीं है, मतलब एकदम कोई ग्राफिकल नीड नहीं है, कुछ काम नहीं है, हल्का फुल्का आपको गेमिंग चलेगा, आपको एफपीएस से ज़्यादा मतलब नहीं है, आपको जो सीपीयू परफॉर्मेंस है वो बेटर चाहिए और आप फ्यूचर में एक डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड उसके साथ पेयर भी कर लोगे, तो आप 4350G को कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि उसकी जो कोर्स है वो यहाँ पे बेटर है। तो आप अगर कोई भी ग्राफिक कार्ड लगाते हो तो आपको जनरली 3400G से बेटर परफॉर्मेंस मिल जाएगी paired with dedicated graphics card. तो यही तो था इन दोनों ही सीपीयूज या एपीयूज के बारे में 3400G versus 4350G। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना, और अगर आपको ऐसे ही पीसी रिलेटेड कंटेंट देखना है, ऐसी टेक कंपैरिजन वीडियोस देखनी है जिसमें आपको सीपीयू कंपैरिजन भी देखने को मिले, तो चैनल TechnicalGuideKV को कर लेना सब्सक्राइब। आज की इस वीडियो में इतना ही, और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू.